तो हम करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन का फोर्थ पार्ट, ठीक है। इससे पहले मैंने जो वीडियो अपलोड करी थी उसमें मैंने क्वेश्चन नंबर नाइन के तीन पार्ट्स कराए थे, ये फोर्थ पार्ट है, ये फिगर है, ठीक है। चलिए देखिए, इसमें जैसे आप देख सकते हैं तीन फिगर हैं, number one, number two, number three, ऐसे आप नाम डाल सकते हैं। पहले हम फिगर वन पे फोकस करेंगे। देखने में क्या लग रहा है, ट्रेपीजियम, क्यों ये ऐसे बना हुआ है, ऐसे, ये, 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 ऐसे, ठीक है। तो ये और ये हो गई पैरेलल, ये और ये हो गई नॉन पैरेलल। क्या है कि ट्रेपीजियम का फॉर्मूला क्या होता है, half sum of parallel sides. तो पैरेलल साइड्स दी हुई हैं, ये तेरह है, ये पाँच है, और मल्टीप्लाई में हाइट होता है। हाइट क्या है, छः सेंटीमीटर। जैसे मैंने आपको पहले भी सिखाया था, अगर कोई चीज़ ऐसी फिगर मान लो ऐसे है ये, ठीक है, ये ऐसे हो गई मान लो, तो हाइट ज़रूरी नहीं है कि हाइट अंदर होगी ऐसे। दो पैरेलल लाइन के डिस्टेंस को हाइट बोलते हैं। हाइट ऐसे भी हो सकती है, बाहर भी हो सकती है हाइट, लेकिन इसको लंबा करोगे ना तो इसके अंदर ही आएगी, मतलब हाइट सेम रहती है, ठीक है। सिखाया था तो ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। चलिए हम बोलेंगे एरिया ऑफ, आप ऐसे बोल सकते हो फिगर वन, ब्रैकेट में लिख देना ट्रेपीजियम, ठीक है। जब आपने यहाँ पे फिगर वन मार्क कर दिया तब आप ऐसे कर सकते हो, कोई मसला नहीं है। हाफ मल्टीप्लाई में सम ऑफ पैरेलल साइड्स लिख दो, simple sum of parallel sides, two parallel sides या पैरेलल साइड, sum of parallel side ऐसे लिख दो, ठीक है। मल्टीप्लाई में हाइट, ठीक है बच्चों। चलिए हाफ तेरह और पाँच, तेरह प्लस पाँच सेंटीमीटर बाद में लगा लेना। हाइट कितना है बच्चों, हाइट है छः, ठीक है। सॉल्व करते हैं इसको, तेरह और पाँच कितने होते हैं, अठारह, मल्टीप्लाई में छः, टू नाइन ज़ा, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है जी। हमने निकाल लिया, क्या निकाल लिया हमने, एरिया वन का एरिया, सॉरी फिगर वन का एरिया। फिगर टू का निकालते हैं सेम ऐसे ही, सो निकालेंगे एरिया ऑफ, पहले लिख लेते हैं फिगर टू। फिगर टू है क्या, देखो ये पाँच है, ये पाँच है, ये बीस है, तो ये भी बीस होगा, तो हमारा फिगर टू हो गया रेक्टेंगल, ठीक है। तो फिगर टू को मिलेंगे रेक्टेंगल, फिगर टू हमारा क्या है, रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है। तो एक को ले लेंगे बीस, हमारी लेंथ हो गई बीस, और ये हो गया पाँच, कितना हो जाएगा बच्चों, सौ सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये मेरा हो गया फिगर टू। अब निकालेंगे एरिया ऑफ फिगर थ्री, ये क्या हमारा ट्रेपीजियम। देखो इसका एरिया उसका एरिया सेम हो सकता था कब, जब सब चीज़ें सेम होती, मगर ऐसा है नहीं। अगर आप ये फिगर बुक में देखो ना थोड़ा डिफरेंट है, वैसे आप देख भी सकते हैं, ये छः है, ये पाँच है, ये ग्यारह पाँच, तो डिफरेंस है, ठीक है। जब डिफरेंस है तो एरिया भी डिफरेंट आएगा, सेम होता तो एरिया सेम आता, फिर हम वही लिख देते जो एरिया फिगर वन का है वही एरिया फिगर थ्री का होगा, लेकिन क्योंकि दोनों डिफरेंट है, ठीक है, उसमें जो पैरेलल साइड्स का जो डिस्टेंस, सॉरी पैरेलल साइड की जो लेंथ है या डिस्टेंस है, हाइट, मतलब वो डिफरेंट है, ठीक है। तो फॉर्मूला हम लगा देंगे हाफ मल्टीप्लाई Sum of parallel sides multiply height, ठीक है, ये फॉर्मूला हो गया। चलिए half sum of parallel sides कितनी है, एक पाँच एक ग्यारह है, पाँच प्लस ग्यारह। हाइट कितनी बच्चों, हाइट चार है, ये रही हाइट, ठीक है, ये पूरी हाइट होगी, सीधी लाइन है चार, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। हाफ ग्यारह और पाँच कितने होते हैं बच्चों, सोलह मल्टीप्लाई चार, दो से काटेंगे आठ, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू का सेंटीमीटर का स्क्वायर। अब निकालेंगे पूरे का एरिया, तो कैसे बोलेंगे, area of given figure. Given figure मतलब जो हमें फिगर दी हुई है मेन, वही हमारी गिवन फिगर हो गई, ठीक है। तो चलिए इसका एरिया कैसे निकल, निकलेगा, सबको प्लस कर देंगे, फिफ्टी फोर प्लस सौ प्लस थर्टी टू, ठीक है, सेंटीमीटर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसको इसको प्लस करा तो ये हो गया हमारा one fifty four, thirty two plus कर देते हैं, चार और दो छः, पाँच और तीन आठ, one eighty six, so one eighty six centimetre का स्क्वायर। तो ये मेरा आंसर हो गया। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टेन करते हैं। इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। फाइनली क्वेश्चन आपको देख के लग रहा होगा या पता नहीं क्या दे दिया, इतना बड़ा हिंट दे दिया, डरा दिया। चलो हिंट दे दिया इन्होंने, हमारे लिए आसान फरमा दिया, ठीक है। तो हिंट के हिंट हो सकता है कि कुछ बच्चों को समझ में नहीं आए, मैं समझा दूंगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि अगर बुक में हिंट दिया हुआ है और ये क्वेश्चन अगर आपके पेपर में आ गया तो आपको हिंट मिलेगा। तो क्वेश्चन को समझ लेगा, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आपको ऐसे करना है, ठीक है। देखो ध्यान दो, find area of regular hexagon. ये एक रेगुलर हेक्सागोन है। रेगुलर हेक्सागोन का मतलब क्या है कि इसकी सारी साइड्स पाँच है, ये पाँच है ना, तो इसकी सब सब साइड्स कितनी है, पाँच, ये भी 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 पाँच, ठीक है। अच्छा, in which each side measures five centimetre. अगर ये नहीं भी बोलता ना कि ईच साइड मेजर्स फाइव सेंटीमीटर, इसने बोल दिया, बस हमें एक साइड दे देता पाँच और इसने लिख दिया रेगुलर हेक्सागोन, तो इसकी सारी की सारी साइड कितनी है, पाँच है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि रेगुलर हेक्सागोन है। Whose height is eleven centimetre, height यहाँ पे बनी हुई थी, मेरी यहाँ पे जगह नहीं थी, मैंने यहाँ बना दी इलेवन सेंटीमीटर, मतलब इसकी हाइट इलेवन सेंटीमीटर है, मतलब ये पॉइंट से लेकर बी ई जो है ना इलेवन, ये ना इलेवन सेंटीमीटर बाहर से, यहाँ मतलब ये बी से लेकर ये मतलब ई, बी से लेकर ई तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है आपका इलेवन सेंटीमीटर। हिंट दिया हुआ है कि भाई ऐसे ऐसे, हिंट को छोड़ो, हिंट को भूल जाओ, मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे करना है। जैसा हिंट दिया हुआ है वैसे करेंगे, लेकिन फिर भी चलो देखिए जी, आप बोलिए लेट, जैसे इसने बोला हुआ है ना, let B P equals to Q E equals to X centimetre. B P और क्यू ई को हमने एक्स सेंटीमीटर मान लिया, क्यों? क्योंकि अगर आप फिगर देखोगे बुक में, क्योंकि मैंने तो रफली बनाई है, तो बी पी और क्यू क्यू ई एक जैसे लग रहे हैं, मतलब दोनों की लेंथ आपको सेम लग रही है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये लाइन और ये लाइन सेम लग रही है, कुछ चीज़ें अंडरस्टूड होती है ना, फिगर देख के समझ जाते हैं ये और ये तो सेम है, तो इसलिए हमने इसको ऐसे ही कर लिया। तो ये हमने एक्स मान लिया और ये भी हमने एक्स मान लिया, ठीक है, समझ में आ गया। और ये कितना है बच्चों बताओ, ये पाँच है तो ये पी क्यू कितना होगा, ये पाँच होगा, क्योंकि ये देखो ए एफ, ये देखो सेम जा रहा है ना, सेम जा रहा है, बिल्कुल पाँच होगा, ठीक है। तो हम बोलेंगे hence B P plus P Q plus Q E कितना हो जाएगा? इलेवन सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि ये P P plus P Q plus क्या बनेगा? क्यू ई। चलो कितना बनेगा ये? बी बनेगा, ले, ले, ये लो बी बनेगा, ठीक है। तीनों को प्लस करें तीन हिस्से को तो बी बना। बी पी कितना माना है मैंने? एक्स। पी क्यू कितना मेरा? पाँच होगा बेटा, देख के लग समझ में आ रहा है, ये भी मेरा एक्स है। और बी मेरा कितना है? पूरा ग्यारह, समझ में आया? तो कितना हो गया? टू एक्स प्लस पाँच इक्वल्स टू ग्यारह, ठीक है। सो टू एक्स इक्वल्स टू ग्यारह माइनस पाँच इक्वल्स टू ग्यारह बजे पाँच के कितने बचते बच्चों? जल्दी बताओ, आपको ये भी नहीं पता भाई। देखो ग्यारह में से पाँच गए तो कितने बचेंगे? छः सात आठ नौ दस ग्यारह। सर आपको भी नहीं पता? हाँ जी मेरे को भी नहीं पता। सिक्स बचेंगे, ठीक है। चलिए टू एक्स करते हैं, कितना हो गया? छः। तो एक्स कितना हो गया बच्चों? छः बाय दो डिवाइड कर दिया तीन, किसमें? सेंटीमीटर में। तो एक्स मेरा आ गया थ्री सेंटीमीटर, ये थ्री सेंटीमीटर है, ये भी थ्री सेंटीमीटर है, समझ में आ गया। चलिए इसको रब कर देते हैं। इतना समझ लिया आपने, एक एक स्टेप, बस ये समझ में आना चाहिए। तो ये हमारा आ गया थ्री, ये हमारा कितना हो गया? एक्स इक्वल्स टू थ्री, ठीक है। लेकिन सर ये हमने निकाला क्यों? ये हमने इसलिए निकाला क्योंकि अगर अब आप देखिए in triangle B P A, ये जो बी पी ए ट्रायंगल है, या फिर ये वाला ट्रायंगल, या मतलब ये वाला ट्रायंगल ले लो, या ये वाला ट्रायंगल ले लो, ये वाला, ये वाला, कोई सा भी कोना उठा लो, ठीक है। ये जो ट्रायंगल अगर आप ध्यान दें तो इसमें जो एंगल पी है वो 90 डिग्री नहीं होगा। क्यों? लिखा तो नहीं है क्वेश्चन में, लेकिन सर देखने से लग रहा है ना। देखो फिगर में कुछ चीज़ अंडरस्टूड है, देखो ये ऐसे है तो ये 90 है ना, स्ट्रेट लाइन है 90 है, स्ट्रेट लाइन 90 है, ठीक है, तो अंडरस्टूड है। चलिए ये 90 हो गया, तो लगा देंगे पाइथागोरस। पाइथागोरस क्या होता है? 90 के सामने क्या है? ये 90 है, 90 के सामने मतलब ए बी, ए बी का स्क्वायर इक्वल्स टू बाकी बची हुई दो साइड का square, B P plus A P का स्क्वायर। ए बी कितना है? पाँच का स्क्वायर। बी पी कितना है? बी पी, बी पी हमने निकाला है अभी तीन का स्क्वायर। ए पी कितना है? निकालना है, तो ए पी का स्क्वायर। क्योंकि ये वाली हाइट कितनी है ये तो हमें पता ही नहीं है, इसको हम पाँच ले नहीं सकते क्योंकि पाँच तो बाहर बाहर की है और पाँच ये है तो पाँच ये वाली है। अब ये वाली, ये वाली, ये वाली कितनी है पता नहीं, तो निकालते हैं इसको। पच्चीस इक्वल्स टू नौ प्लस ए पी का स्क्वायर। सो पच्चीस माइनस नौ इक्वल्स टू ए पी का स्क्वायर। पच्चीस में से नौ गए कितने बचेंगे? पच्चीस में से पाँच गए बीस, बीस में से चार और हटा दो तो बचे हमारे कितने? सोलह। ए पी का स्क्वायर। तो सोलह स्क्वायर को बॉर्डर पर करा है ऐसे ए पी, ठीक है। तो सोलह में सोलह, ठीक है, अब यहाँ पे कर रहा हूँ तो ये सोलह को लिख सकता हूँ चार मल्टीप्लाई चार, ठीक है, इक्वल्स टू ए पी। तो ये दो है तो बाहर आ जाएगा एक, तो ए पी कितना हो गया? फोर। कितना आएगा बच्चों? सेंटीमीटर भी लगा देना, ठीक है। तो ऐसे लिख देते हैं A P equals to four centimetre, तो मेरा आ गया फोर सेंटीमीटर, ठीक है। ये समझ में आ गया। अच्छा दो स्टेप हो गए, तो ए पी कितना आ गया? फोर आ गया। अच्छा अब क्या करेंगे, अब देखिए बस हमें क्या करना है, इसको रब करते हैं पहले। ये मैं इसने हिंट में भी दिया होता है, देखो ये रहा हिंट, कहाँ गया?
ये रहा, ये वाला हिंट ऐसे दिया था इसने हमें, ठीक है, वो हमें समझना था। चलिए अच्छा, दो चीज़ें हो गई हमारी। अब क्या करना है, अब हंसने, अब देखो एरिया ऑफ हेक्सागोन का फॉर्मूला क्या होता है, इसने हमें दिया हुआ है, याद कर लो। एरिया ऑफ, अगर याद भी नहीं होता ना कोई बात नहीं, एरिया ऑफ हेक्सागोन का फॉर्मूला लगाते हैं, क्या होता है, इसने बोला अब देखिए, देखो एरिया ऑफ हेक्सागोन का फॉर्मूला ये होता है, बाकी आपको कंफ्यूज नहीं होना, मैं आपको बताता हूँ। देखो अगर आप ध्यान दो, ये ना देखो ए, देखो ये जो है बताता हूँ, ये जो बना हुआ है देखो ऐसे, ये एक ट्रेपीजियम है। ये ट्रेपीजियम क्या है, देखो ये ए हो गया, ये एफ हो गया, ये बी हो गया, ठीक है। बेटा थोड़ा बैक साइड हो जाइए आप, थोड़ा आपके चाचू थोड़ा काम कर ले, ठीक है। अभी कीप क्वाइट, ओके। ए, हाँ मेरे बाद आपका नंबर आएगा, ए एफ बी और हमारा क्या था ये ई, ठीक है। अब ये देखिए ये ट्रेपीजियम लग रहा है ना, ये ट्रेपीजियम ही है, और एक और बना हुआ है ऐसी एज इट इज, एक, एक ऐसे बना हुआ है, देखो ऐसे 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 बना, ऐसे तो बना हुआ है ये, तो ये हमारा ट्रेपीजियम हो गया। तो आप सिर्फ इसका इसका निकाल दीजिए बेटा, उस पर नहीं लिखो, अभी आपका नंबर आएगा। ए एफ बी ई, ये हो गया हमारा ट्रेपीजियम, ठीक है। तो इसका एरिया निकाल दीजिए, इसमें क्या क्या चाहिए होता है हमें, देखो ये पाँच, ये कितना हमारा, ये पाँच है, ये कितना मेरा, ये ग्यारह है, ठीक है। और क्या था बच्चों, ये पाँच है, और ये भी हमारा कितना है, ये भी पाँच है हमारा, और ये कितना हमारा, ये भी पाँच है हमारा, समझ में आ गया। ये सारे हमारे पाँच हैं और ये बीच का हमारा ग्यारह है, ठीक है। और देखिए इसमें हाइट, हाइट मतलब इन दोनों, अच्छा जो इसकी नॉन पैरेलल साइड्स है ना वो बराबर भी हो सकती हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं कि वो बराबर नहीं होंगी, मतलब मेरे, मेरी फिगर ऐसी नहीं बनी हुई है मगर वो बराबर हो सकती हैं, ठीक है। अब देखिए अब क्या करना है हमें, इसकी दोनों के, ये दोनों पैरेलल है, ये और ये पैरेलल, इनके बीच का डिस्टेंस, वो डिस्टेंस कितना होगा इनके बीच का देखते हैं। ये देखो ये और ये डिस्टेंस कितना है, चार, ये डिस्टेंस चार है, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक का था, हाँ जाओ टॉयलेट करके आओ, जाओ, चार तो हो गया चार, तो डिस्टेंस हमारा चार है।
सुसु करके आ रहा हूँ यहाँ पर।
तो निकाल देते हैं एरिया ऑफ, ठीक है, area of A B E F, इसका निकाल देते हैं, ठीक है।
मैं यहाँ नहीं आऊँगा, ठीक है?
चलिए देखिए निकालते हैं, हम बोलेंगे एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, ठीक है, आप ट्रेपीजियम का निकाल दीजिए, area of trapezium A B E F, A B E F क्या होता है बच्चों, हाफ, जो आपने याद किया हुआ है, ठीक है, sum of parallel sides multiply height, ये होता है बच्चों, ठीक है। हाफ पैरेलल साइड्स कितनी हमारी, एक तो हमारी बताई थी मैंने ये वाली पाँच और वो ग्यारह, पाँच प्लस ग्यारह, ठीक है, मल्टीप्लाई हाइट कितना है, ये चार, चार हमारा हाइट है। इसको सॉल्व करते हैं तो कितना हो जाएगा, देखो हाफ पाँच और ग्यारह कितने होते हैं, सोलह मल्टीप्लाई चार, दो से काटेंगे एट एट फोर थर्टी टू, कितना आ गया बच्चों, थर्टी टू सेंटीमीटर का स्क्वायर। हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था एरिया ऑफ रेगुलर हेक्सागोन, तो निकालेंगे एरिया ऑफ रेगुलर हेक्सागोन, इसका डबल कर देंगे, ठीक है। जैसा यहाँ है वैसे सारी मेजरमेंट यहाँ पर है, equals to two into thirty two centimetre का square equals to sixty four centimetre का स्क्वायर। ये मेरा आंसर हो गया और इसी के साथ मेरा चैप्टर नंबर इलेवन हुआ कंप्लीट फाइनली।